हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा Pooja ki rasoighar में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए बहुत ही कमाल की टिप्स लेके आई हूँ। जो बाथरूम घंटों रगड़ना पड़ता है, साफ़ नहीं होता है, वह मिनटों में साफ़ हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने बाथरूम साफ़ किया। आप देख सकते हैं बाथरूम एकदम गंदा हो चुका है। जो वाइट टाइल्स होता है वो बहुत ही जल्दी गंदा होता है और जल्दी छूटता नहीं है। तरह से था, एकदम गंदा पीला पड़ चुका था, क्योंकि हम नहाते हैं तो साबुन और पानी इस पे पड़ता रहता है, इस पे लेयर जम जाती है और वह साफ़ करने पे साफ़ नहीं होती है, हमें बहुत दिक्कत होती है। और देखने में भी आप देख सकते हैं कितना गंदा लगता है और घंटों रगड़ते हैं तो भी नहीं साफ़ होता है, छिट्टे पड़े रहते हैं साबुन के, पानी पड़ा रहता है, जल्दी छूटता नहीं। देखिए यह भी गंदा हो चुका है, इसे भी उसी क्लीनर से साफ़ करेंगे। मैं आपको एक चलिए मैं आपको बताती हूँ क्लीनर कैसे बनेगा। आप देख सकते हैं मैंने एक कटोरी लिया है, उसमें एक चम्मच डिटर्जेंट यानी सर्फ, जो कपड़ा धोते हैं वही सर्फ है, उसे एक चम्मच मैंने लिया है। ये है खाने वाला सोडा, एक चम्मच खाने वाला सोडा, या आप नमक भी इसके जगह एक चम्मच ले सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा क्लीनिंग करता है। और हार्पिक, हार्पिक सभी के घर में होता है, मैं दो रखती हूँ क्लीनिंग के लिए और बाथरूम के लिए। यह बहुत ही अच्छा क्लीनर है और जब इसमें पड़ जाता है यह दो चीज़ तो यह बहुत ही पावरफुल क्लीनर बन जाता है। जो साफ़ नहीं होता है दाग धब्बा या गंदगी, यह बहुत ही आसानी से साफ़ कर देता है। इस तरह से आप क्लीनर बना लीजिए, बना के रखना नहीं है, तुरंत बनाना है और तुरंत यूज़ करना है, क्योंकि यह बहुत ही जल्दी काम करता है। देख, आप देख सकते हैं इसमें देखिए गाज होने लगा है। कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, जितना बड़ा बाथरूम हो आप उस हिसाब से बना सकते हैं। मैंने आपको थोड़ा सा बना के दिखाया है। और जहाँ टाइल्स गंदी है इस तरह से आप पहले चला लीजिए और फिर थोड़ा सा इस तरह से डाल दीजिए और ब्रश से रगड़ के पानी से धो देंगे। बहुत ही आसानी से गंदी से गंदी टाइल्स साफ़ हो जाती है। मैं आपको इसको दिखा रही हूँ, लेकिन साफ़ करके मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगी। लेकिन मैं आज दीवार ही साफ़ करूँगी, यानी बाथरूम की दीवार, इसे मैं साफ़ करके आपको दिखाती हूँ। यह भी बहुत गंदी है। देखिए मैंने क्लीनर लगा लिया है। कोई भी स्क्रबर में आप इस तरह से लगा के और दीवार में लगा दीजिए। यह बाथरूम की दीवार है, बहुत ही गंदी हो चुकी थी, आसानी से छूट नहीं रही थी। जब आप इस तरह से क्लीनर लगा के करेंगे तो बहुत ही आसानी से आप देख सकते हैं दाग धब्बे सारे चले जा रहे हैं, बहुत ही आसानी से साफ़ हो जा रहा है। अगला वीडियो मैं टाइल्स पे बताऊंगी बाथरूम के नीचे का टाइल्स कैसे साफ़ करें। मैं आज दीवार की टाइल्स साफ़ करके आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से पूरी दीवार में आप लगा दीजिए जहाँ जहाँ गंदा है, और लगाने के बाद दो मिनट आप छोड़ दीजिए और उसके बाद जब आप रगड़ेंगे तो बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएगा। जब ज़्यादा गंदी है तो आप दो मिनट छोड़ दीजिए, वरना आप इस तरह से भी रगड़ेंगे तो आसानी से साफ़ हो जाता है। आप देख सकते हैं मैंने रगड़ा, देखिए कितनी आसानी से छूटता चला जा रहा है।
बहुत ही आसानी से छूट जाता है। आप इस तरह से नॉर्मल रगड़ेंगे तो यह नहीं छूटेगा, घंटों रगड़ना पड़ेगा। लेकिन इस क्लीनर का इस्तेमाल करेंगे और दीवार में इस तरह से लगा देंगे तो बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। आप देख सकते हैं मैंने दीवार में लगा दिया है चारों तरफ क्लीनर। देखिए इस तरह से जहाँ जहाँ गंदा है वहाँ वहाँ मैंने लगा दिया है। बहुत ही आसानी से साफ़ कर देता है। आप देख सकते हैं यह भी बहुत गंदा था, इसमें भी मैंने क्लीनर लगा के साफ़ कर दिया है। और जो ज़्यादा गंदी दीवार है उसे आप दो मिनट छोड़ दीजिए और जो कम गंदी है वो आप तुरंत साफ़ कर सकते हैं। देखिए मैंने दो मिनट छोड़ दिया था इसे, अब यह फूल चुका है। देखिए कितनी आसानी से छूटता जा रहा है। आप इस तरह से रगड़ेंगे तो यह साफ़ बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन आप इस क्लीनर का इस्तेमाल करेंगे तो चुटकियों में यह साफ़ कर देता है। सिर्फ दो मिनट आप रुकिए, उसके बाद देखिए इसका कमाल, बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। सारी गंदगी, साबुन जो भी इसमें जमा रहता है वह निकल जाता है। देखिए मैंने इस तरह से स्क्रबर लेके रगड़ना शुरू कर दिया है। आप लोहे वाला ले सकते हैं स्क्रबर जो आपके पास हो। देखिए कितनी गंदगी और साबुन इसमें आ गई है। इस तरह से हल्का सा आप रगड़ेंगे तो सब आसानी से इस स्क्रबर में आ जाता है। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएँ ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। मेरे चैनल पर वेज नॉन वेज दोनों रेसिपी है खाने की और सफाई पे अनेक वीडियो है। आप देख सकते हैं कितनी गंदगी निकली है। मैंने पहले भी वीडियो डाला था टाइल्स कैसे साफ करें घर के सामान से, आपको बहुत ही पसंद आया। आपने कहा मैम दीवार की टाइल्स कैसे साफ करें बाथरूम का, उस पर वीडियो बनाएं। देखिए मैंने इस तरह से साफ किया है बाथरूम की दीवार, बहुत ही आसानी से साफ हो जाती है। मुझे यकीन है यह वीडियो भी आपको पसंद आएगा। ज़रा सा भी पसंद आए अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप देख सकते हैं मैंने पानी से धो दिया है, बाथरूम एकदम चमकने लगा है। पहले कितना गंदा था, दिख नहीं रहा था, आप खुद देख सकते हैं एकदम चमकने लगा है बाथरूम। इस तरह से आप आसानी से कुछ ही मिनटों में बाथरूम और ये देखिए ब्रश रखने वाला, साबुन रखने वाला भी आप आसानी से साफ़ कर सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। आपको अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को Subscribe, Like करना बिल्कुल ना भूलें। इस तरह से आप टाइल्स साफ करेंगे तो आपके समय और पैसे दोनों बचने वाले हैं। सिर्फ घर के सामान से ही देखिए आप देख सकते हैं कितना चमक गया है बाथरूम। इसी तरह आपका भी बाथरूम साफ हो जाएगा। गंदे से गंदा हो या चिपचिपा हो, बहुत ही आसानी से साफ हो जाएगा। आप मेरा वीडियो किस देश, किस प्रदेश और किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि मैं आपका thanks बोल सकूं, मुझे पता चल सके कि कहाँ कहाँ मेरा वीडियो चल रहा है। आप देख सकते हैं नल भी मैंने इसी क्लीनर से साफ़ किया है, वह भी चमक रहा है। बाथरूम एकदम नए जैसा हो गया है। इसी तरह बिना मेहनत के, बिना खर्च के बहुत ही आसानी से आप भी अपना बाथरूम साफ़ कर सकते हैं। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, मेरा चैनल देखते रहें। बाय।